नमस्कार दोस्तों, मैं प्रदीप दुबे। आज हम आपको इस video में बताने वाले हैं Home Credit कंपनी के बारे में। तो, तो क्या आप इस कंपनी से लोन लिए हो और एक कंपनी का जो रिकवरी टीम है अगर आपके घर पे आके आपको धमकी दे रहा है, परेशान कर रहा है, तो आपको उनसे कैसे बात करना चाहिए? अगर कंपनी आपको लीगल नोटिस देता है तो कैसे आपको इनसे बाहर निकलना है? आज हम आपको इस video में बताने वाले हैं। जो लोग Home Credit कंपनी का टाइम से ईएमआई पैड नहीं कर पाए, ये वीडियो उनके लिए है। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक वॉच करना। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, होम, Home Credit एक इंडिया की बहुत बड़ी कंपनी बन चुकी है। पहले के टाइम में एक कंपनी अगर किसी को लोन देती थी, अगर वो कंपनी का पैसा नहीं दे पाता था तो उनके तरफ से ज़्यादा इतने प्रॉब्लम नहीं होते थे। अब अगर आप लोन लेते हो, टाइम से अगर पैड करते हो तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपकी एक भी ईएमआई अगर मिस होती है तो कंपनी की जो रिकवरी टीम है, उनकी जो कलेक्ट टीम है, वो कॉल करके आपको परेशान करती है और आपसे पैसा वसूल करने की बात करती है और ईसीएस बाउंस करती है। मान लो तो ईसीएस बाउंस करना ये तो एक आरबीआई की रूल हो गया और बैंक, हर बैंक करते हैं, बट यहाँ पे जो रिकवरी टीम की बात है इसके बारे में आपको शेयर करने वाला हूँ। दोस्तों, ये कंपनी क्या करती है कि अगर आप इनका पैसा नहीं देते हो टाइमली तो आपके घर पे रिकवरी टीम भेजती है। इनके रिकवरी टीम आते हैं घर पे, आपसे पैसे की डिमांड करते हैं, एक दो बार आते हैं और अगर आप इनका पैसा नहीं देते हो तो फिर आपके पास ये लीगल नोटिस भेजते हैं। लीगल नोटिस इनके तरफ से इनका जो लीगल टीम है वो भेजता है। उसमें लिखा रहता है कि हम हाई कोर्ट के वकील हैं और आपको इतना टाइम दिया जाता है, सात दिन, पाँच दिन, दस दिन पैसा पैड करो, नहीं तो आपके ऊपर हम लीगल कार्रवाई करेंगे, इतने के वन थर्टी एट केस करेंगे। तरह तरह की बातें इसमें लिखी गई रहती है। अब आप लोग यहाँ पे डर जाते हो। दोस्तों देखो, मैं आपको बता दूं, अगर आप कोई भी कंपनी से लोन लेते हो, पैड नहीं कर पाते हो, तो वहाँ पे देखो कंपनी जो लीगल है, जो लीगल तरीके से काम करती है, तो वो कंपनी हमेशा क्या करती है कि आपका जो लीगल प्रोसेसिंग है उस तरीके से कंपनी काम करती है। जैसे कि आपका अगर पचास हज़ार रुपये का अमाउंट अगर बाकी है तो कंपनी क्या करती है कि पहले तो आपको कभी भी रिकवरी टीम भेज के घर पे गुंडे गिरी या मारपीट नहीं करती है। अब अगर कंपनी रियल रहेगी तो वो आपके ऊपर लीगल नोटिस भेजेगी, उसका आपसे जवाब लेगी। अगर जवाब नहीं दोगे तो कंपनी जो लीगल प्रोसेसिंग है वो करके पैसा लेने के लिए कोशिश करेगी। दोस्तों ये तो हो गया कुछ लीगल तरीके। अब दोस्तों जो अनलीगल तरीके हैं, जैसे कि अब कंपनी लीगल है, एनबीएफसी रजिस्टर्ड कंपनी है, Home Credit जो है, अब यहाँ पे अगर ये कंपनी लीगल तरीके से काम न करके आपके घर पे गुंडे भेजती है या आपसे पैसा रिकवरी करने की बात करती है, परेशान करती है, गाली गलौज करती है, आपके रेफरेंस में कॉल करके उल्टी पुल्टी हरकत करती है, तो ये अपना जो लीगल तरीका है उसको खो देती है। दोस्तों इस हाल में कंपनी अगर आपके पास लीगल नोटिस भेजती है, आपके घर पे आके बदतमीजी करके, मारपीट करके, झगड़ा करके, फिर वो कंपनी के पास कोई भी अधिकार नहीं रहता है कि वो पैसा आपसे वसूल कर पाए, क्योंकि आरबीआई के अनुसार कोई कंपनी आपके संग हाथापाई मारपीट नहीं कर सकती है। दोस्तों अगर आपके संग ऐसा होता है, कोई कंपनी अगर आपके घर पे आती है, कोई रिकवरी टीम अगर आपके आपके संग उल्टा पुल्टा बर्ताव करती है, तो आपको तुरंत जो है सौ नंबर पे कॉल कर देना है। दोस्तों तुरंत जो है आपके घर पे पुलिस आएगी और आपके जो मैटर है वो क्लियर किया जाएगा। आपको पता है कि जो भी केस होते हैं वो लीगल तरीके से होते हैं। अगर कोई फ्रॉड करके आपसे पैसा लेने की बात करता है वो नहीं ले पाएगा। दोस्तों इनकेस देखा गया है कि काफ़ी Home Credit के एजेंट आते हैं घर पे और उल्टी पुल्टी हरकत करते हैं, रिकवरी टीम आती है। दोस्तों जो लीगल टी जो लीगल रहेंगे Recovery Agent वो हमेशा टाइम से आएंगे, आपसे बदतमीजी नहीं करेंगे, प्यार से बोलेंगे आप मेरा पैसा पैड कर दो, और आपको एक टाइम भी मिलता है, ऐसा नहीं है। और जो अनलीगल होते हैं वो आएंगे, धमकी देंगे, आपको बोलेंगे हम कोर्ट में लेकर जाएंगे, ये करेंगे। दोस्तों देखिए मैंने आपको अभी क्या बताया कि जो कंपनी लीगल होती है कभी भी वो आपको गलत तरीके से पैसा वसूल नहीं करती है, वो रियल तरीके से पैसा लेने के लिए कोशिश करेगी। कभी कोर्ट में वो ले जाने के लिए अगर ले जाए तो सही तरीके से लेकर जाएगी कोर्ट में। बट अगर कंपनी आपसे बदतमीजी कर चुकी है तो कंपनी कोर्ट में नहीं जाएगी, क्योंकि आपको पता है कि जब कंपनियां खुद गलत काम कर जाती है कस्टमर के साथ तो कोर्ट में जा जाने से वो डरती है। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि अगर एक कस्टमर है तो कंपनी है, अगर आप लोन लेते हो तभी कंपनी चल रही है, अगर आप लोन नहीं लोगे तो कंपनी कहाँ से चलेगी। कंपनी अगर गलत तरीके आपके संग कर चुकी है तो कोर्ट में जाने से क्यों डरती है? क्योंकि वहां पे उनके पास कुछ चीजें प्रूफ करने के लिए होना जरूरी है। अब अगर कंपनी क्या प्रूफ करेगी, कस्टमर अगर कोर्ट में ये बातें बयान दे देता है कि मेरे संग इन्होंने मारपीट किया या हमारे संग बदतमीजी किया, हमारे फैमिली में गाली गलौज किया, तो उस केस में इनके ऊपर खुद जो है एक्शन लिया जाता है कोर्ट के थ्रू, क्योंकि आपको पता है कि कोर्ट कभी भी कोई भी चीज़ को जांच पड़ताल करने के बाद ही फैसला सुनाता है। तो आरबीआई और कानून के अनुसार कोई भी कंपनी अगर लीगल है तो उसको लीगल तरीके से पैसा लेने का अधिकार है, ना कि मारपीट करके। दोस्तों अगर आपके संग ऐसा होता है, कोई रिकवरी आपसे मारपीट करता है, घर पे बदतमीजी करता है, तो सो प्लीज़ आप कभी इनसे मत डरना। हाँ, अगर आप किसी का पैसा लिए हो तो मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा, चाहे वो कोई कंपनी हो, पैसा टाइम से देना। अगर आप पैसा नहीं दे पा रहे हो तो कंपनी से लीगल तरीके से बात करके मुझे इतना समय और चाहिए, पैसा पैड करूंगा। और कंपनी नहीं मानती है, गाली गलौज करती है, तो लीगल एक्शन आप ले सकते हो। दोस्तों काफ़ी लोग लीगल एक्शन लेने में डरते हैं कि मुझे प्रॉब्लम होगा, तो कुछ नहीं होगा आपके ऊपर। देखो लोन लेना कोई संगीन अपराध नहीं होता है, क्योंकि लोन आप जो लेते हो वो कंपनी के संग आप टाइप करके लेते हो, कंपनी की और आपकी मर्जी होती है, ना कि आपकी किसी और का सलाह लेके आपने लोन लिया है।
तो दो लोग का बीच का बात रहता है, तो लोन लेना कोई बहुत बड़ा अपराध नहीं होता है। आपको पता है कोई लीगल टीम से बात कर सकते हो, तो लोन आप ले रहे हो तो टाइम पर पैड करो। बट आप ये सोचे मैं लोन लेके कोई बड़ा जुर्म कर दिया हूँ, तो ये आपका एक अलग तरीका है। तो याद रखना कभी भी आपको रिक्रूट टीम से इतना नहीं डरना कि आप लोग डरते हो तभी ये लोग आपको और परेशान करते हैं। बट मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि सो प्लीज़ किसी का पैसा लेना तो टाइम पर पैड करना, किसी का पैसा बेईमानी मत करना, एक गलत है। क्योंकि लीगल तरीके से अगर आप कोई काम करोगे तो हमेशा आप आगे बढ़ोगे और आपकी सोच अच्छी बनी रहेगी। यह है तरीका कंपनी से पैसा लेने का। शायद आप इस video में समझ चुके होंगे। video कैसा लगा इसे लाइक करना, शेयर करना, आपके मन में क्या ख्याल है कमेंट करना। फिर मिलेंगे नए video के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।